जय हिंद। हम यहाँ पे बात करेंगे आज की रनिंग के Benefits क्या क्या हैं। देखो, हम अगर यहाँ पे एक चीज़ बता दें तुम लोगों को कि रनिंग सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं उनको करनी चाहिए या जिनका एक पर्पस है, गोल है, उनको करनी चाहिए, नहीं। मेरे हिसाब से रनिंग एक हर इंडिविजुअल के लिए ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि देखो, जिम जाने के लिए किसी के पास एक घंटा हो या ना हो, हो सकता है ना हो, लेकिन रनिंग के लिए 40 मिनट 45 मिनट सबके पास निकल आते हैं, क्योंकि कुछ ज़्यादा ज़रूरत होती नहीं है, बस एक जोड़ी जूते की ज़रूरत है अच्छे, ठीक है, एक ट्रैक की। नहीं भी ट्रैक है तो आप रोड पर रनिंग कर लो या फिर ग्राउंड चले जाओ किसी भी। तो रनिंग के Benefits क्या हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। और जिनको भी पर्सनल ट्रेनिंग चाहिए रनिंग से रिलेटेड, सामने नंबर आ रहा है, व्हाट्सएप आप कर सकते हो, हम सारे वर्कआउट आपको देंगे, ठीक है। सबसे पहली चीज़, जब भी आप रनिंग डेली बेसिस पे करते हो तो उससे ये होता है कि आपका जो स्टेमिना है वो इंक्रीज होता है। ये एक बेसिक चीज़ हो गई कि रनिंग आपका स्टेमिना बूस्ट करता है, ये बिल्कुल मोस्ट प्रूवन है एकदम। हर एक रिसर्च में जहाँ भी आप देखोगे सब जगह पाओगे कि रनिंग से आपका स्टेमिना इंक्रीज होता है। अगर आप डेली के 30 से 40 मिनट रनिंग करते हो आपका स्टेमिना इंक्रीज होगा ही होगा, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जिनको भी टेस्टोस्टेरोन उनका कम है, मतलब टेस्टोस्टेरोन कम होने का मतलब ये बहुत जल्दी थकान हो जाती है, शरीर में एकदम दम नहीं बची, सब कुछ दिक्कतें हैं, तो उनको टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत लो है। तो उस टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने के लिए जब आप डेली बेसिस पे रनिंग करते हो तो उसमें भी इंक्रीज देखते हो कि मतलब जब डेली रनिंग कर रहे हो तो टेस्टोस्टेरोन भी बढ़ा हुआ नज़र आएगा, धीरे धीरे वो बढ़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं कि पहले दिन रनिंग का टेस्टोस्टेरोन बूम कर गया, नहीं, धीरे धीरे आपका टेस्टोस्टेरोन भी इंक्रीज होता है। और ये कब होता है? ये जब होता है जब 15 से 20 दिन या 25 दिन की आप रनिंग कर लेते हो। तो दूसरा बेनिफिट क्या है कि टेस्टोस्टेरोन इंक्रीज होता है। तीसरी चीज़, जिनको भी सेक्स रिलेटेड कोई भी इशूज़ हैं, उनको लिबिडो की प्रॉब्लम है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, या फिर जो पीएमई होता है, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन, ये सारी दिक्कतें जिनको जिनको हैं, हिंदी में कहते हैं उसको शीघ्र पतन, ठीक है, ये दिक्कतें जिसको भी हैं उनकी दिक्कतों का निवारण हो सकता है रनिंग। क्योंकि हम हमेशा वर्कआउट सजेस्ट करते हैं, लेकिन मान लो नहीं जा पा रहे हो तो जब रनिंग करते हो तो उसका भी बेनिफिट ये मिलता है कि तुम्हें ये जो जितनी भी सेक्स रिलेटेड तुम्हारी प्रॉब्लम है ये सब सॉल्व होती हैं। तो ये अगला बेनिफिट हो गया इसका। अगली बात करें अगर रनिंग से रिलेटेड, तो जब आप रनिंग कर रहे होते हो धीरे धीरे आपकी एज बढ़ती है तो सबको लगता है कि घुटनों पे दिक्कत हो जाएगी, ये हो जाएगी, नहीं, जबकि जब रनिंग करते हो तो ये सारी मसल आपकी मजबूत होती हैं। पैरों की जब मसल मजबूत होती हैं तो ये तुम्हारे जॉइंट्स को सपोर्ट देती हैं। तो चौथी चीज़ ये हो गई। आखिरी अगर हम बात करें रनिंग के बेनिफिट की, तो वो ये है कि आप एक्स्ट्रा कैलोरीज बर्न करते हो। एक्स्ट्रा कैलोरीज का मतलब समझ रहे हो ना, मान लो कभी ज़्यादा खा लिया, कम खा लिया, जो भी खा लिया, उसको बैलेंस डाइट बनाने के लिए आप जब सुबह रनिंग जाते हो, एक घंटा डेढ़ घंटा जो भी करनी है, उस बीच में आप ज़्यादा से ज़्यादा कैलोरीज बर्न करते हो, जिसके बाद अगर आप कोई मील कैरी करते हो तो वो उतनी कैलोरीज आपको बॉडी में फिट हो जाती है आराम से, ठीक है। तो फैट एक्स्ट्रा लोड नहीं होता है बॉडी में। तो ये कुछ Benefits हैं रनिंग के। तो हम ये चाहते हैं कि कोई भी इंडिविजुअल हो, किसी भी एज के हो, आप रनिंग स्टार्ट कर दो, क्योंकि रनिंग एक बेसिक वर्कआउट है जो कि हर एक के लिए ज़रूरी है और करना भी चाहिए। Ram Ram, जय हिंद।